हेलो दोस्तों दोस्तों यहाँ पर हमारे पास class 10th के मैथ का जो चैप्टर है तेरहवा, ठीक है, sankhyaki. तो देखिए sankhyaki में आपका जब अगर माध्य निकालने के लिए जब आएगा, ठीक है, तो दो ही टाइप का प्रश्न पूछेगा, ठीक है। एक टाइप यहाँ पर हमने लिख रखा है, ठीक है, दूसरा टाइप आपका क्वेश्चन नंबर दूसरा है, ठीक। तो दोनों वीडियो को देख लीजिएगा ध्यान से, ठीक, दोनों इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इसमें कहता है कि किसी फैक्ट्री के 50 श्रमिकों की दैनिक मजदूरी निम्नलिखित बंटन पर विचार कीजिए, ठीक है। यहाँ पर आपका ये 50 मजदूरों की जो इनकम है, ठीक है, जो पर डे का है, जितना कमाते हैं वो सारा चीज़ यहाँ पर दे रखा है। इसमें कहता है कि एक उपयुक्त विधि का प्रयोग करते हुए इस फैक्ट्री के श्रमिकों का माध्य मजदूरी ज्ञात कीजिए, ठीक है, माध्य दैनिक मजदूरी। तो देखिए सिंपल मतलब ये है, इसका हमें माध्य निकालना है, ठीक। अब माध्य कैसे निकालेंगे, बिल्कुल आसान तरीका बताता हूँ, ठीक है। देखिए सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि इसको इस तरीके से लिखा हुआ है तो इसको सबसे पहले लिख लेना है, इस तरीके से लिख देंगे कि दैनिक मजदूरी, ठीक है। अब इसको हम सीधा सीधा लिख देंगे, 500 से 520 और 520 से 540 ऐसा ही दिया है, तो यहाँ पर लिख देते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने इस वाले लाइन को यहाँ पर हमने इस तरीके से नोट कर दिया, ठीक है। अब दूसरा नंबर में आते हैं, ठीक है। दूसरा नंबर में आया श्रमिकों की संख्या, तो यहाँ पर लिख देंगे श्रमिकों की संख्या। तो देखिए यहाँ पर हम इसी के एकदम से सीधा पे लिखेंगे, ये 12 है तो यहाँ पर आपको लिख देना है 12, फिर इसके स्थान पर 14, फिर 8 है तो तीसरा पर 8, फिर 6 है तो चौथे पे 6, फिर लास्ट में आपका आ जाएगा 10, ठीक है। फिर यहाँ पर एक लाइन बना देंगे, ठीक। इसको हम इस तरीके से खींच देंगे, ठीक है, पटरी से खींचे एकदम से सीधा सीधा, ठीक है। इसके बाद से आपको एक चीज़ और लिखना है जिसको हम कहते हैं मध्यमान, ठीक है, मध्यमान, ठीक, जिसको हम यक्स से दर्शाते हैं, ठीक। ये वाला क्या है, ये हमारा बारंबारता भी कहीं कहीं लिखा रहेगा, ठीक है, तो यही होता है, इसको हम एफ से दर्शाते हैं, ठीक। तो ये चीज़ हो गया। अब इसके बाद से आपको एक चीज़ और लिखना है, एफ एक्स, ठीक है, एफ एक्स मतलब कि इसका और इसका गुणा करना। तो यहाँ पर क्या रहेगा, तो देखिए इन दोनों को जोड़ेंगे और दो से भाग कर देंगे, ठीक है। तो 500 और 500 कितना, 1000 और 20, 1020 का आधा कितना हो जाएगा, तो 510 हो जाएगा। फिर ये 40 20 60, 1060 का आधा कितना हो जाएगा, तो 530, ठीक है। सब एकदम से सीधा सीधा लिखेगा, ठीक है, जोड़ने घटाने में आराम रहेगा। फिर उसके बाद से यहाँ पर 1000 और 100 हो जाएगा, ठीक है, 60 40 100, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा उसका आधा 550, ठीक है। फिर इन दोनों को जोड़ देंगे, ठीक है, और उसके बाद से आधा कर देंगे तो इसका हो जाएगा 570, ठीक, फिर इसको जोड़ेंगे और आधा कर देंगे तो हो जाएगा कितना, पाँच सौ नब्बे, ये इतना हो जाएगा। ठीक, अब इसको हम नीचे से भी इस तरीके से बना देंगे ताकि ये एकदम से पैक हो जाए। ठीक, ये हो गया। अब इसके पास एफ एक्स, तो यक्स ये है, एफ ये है, इन दोनों को गुणा कर देंगे तो बारह से जीरो में करेंगे तो आपका हो जाएगा जीरो। ठीक है, बारह एक नम बारह का दो हो जाएगा, हासिल एक बचा है, बारह पचास साठ और एक हासिल लिया इकसठ। फिर यहाँ चौदह से चौदह जीरो आपका हो जाएगा जीरो। ठीक है, चौदह तिया बयालीस का हो जाएगा दो, चार बचा है हासिल, तो चौदह पच्चीस सत्तर, चार चौहत्तर, ये आपका हो जाएगा। फिर आठ से ये आपका जीरो हो जाएगा। फिर आठ पच्चीस चालीस का जीरो, हासिल चार बचा आठ पर चालीस और चार चौवालीस, ये आपका हो जाएगा। ठीक, फिर छः यहाँ पर जीरो हो जाएगा। फिर छः सत्ते बयालीस का दो, हासिल चार बचा है। ठीक है, छः पच्चीस तीस, चार चौंतीस, ये आपका। फिर दस इसमें करेंगे तो ये तो आसान है, एक पीछे जीरो लगा दीजिएगा हो जाएगा। ये ये हो गया, दस हमने कर दिया। ठीक है, अब इसके बाद से देखिए क्वेश्चन में हम दे रखा है कि यहाँ पर पचास श्रमिक हैं। ठीक है, श्रमिकों की जो संख्या है वो पचास है। ठीक है, इसको जोड़ेंगे तो आपको पचास आ जाएगा, तो देवे किया है नहीं तो जोड़ेंगे तो भी जोड़ करके देख लीजिएगा पचास आएगा। ये हमने पचास हमने बताई। ठीक है, तो ये क्या है, ये हमारे पद है। ठीक है, अब उसके बाद से इसको जोड़ लेंगे। ठीक है, तो ये आपका जीरो जीरो जीरो, ये आपका जीरो हो जाएगा। ठीक, दो दूना चार, दो छः, यहाँ पर छः हो जाएगा। फिर ये आपका पाँच चार नौ, चार तेरह, ठीक है, ये आपका बाईस हो जाएगा। उसके बाद से सात छः तेरह, ठीक है, तेरह चार सत्रह, सत्रह तीन बीस, पाँच पच्चीस, और हासिल बचा था दो, सत्ताईस हो जाएगा। ये आपका इतना आ गया। ठीक है, ये इतना आ गया। ठीक, सिंपल। अब आपका madhy बताना है ना, तो madhy का फॉर्मूला लगा दीजिए। madhy बराबर होता है कि पदों का योग, ठीक है, बटे में पदों की संख्या, पदों की संख्या। ठीक है, अब पदों का योग कौन है, तो देखिए सिंपल आपको ये चीज़ रखना है कि बड़ा वाला ऊपर रहेगा, छोटा वाला नीचे रहेगा, बस इतना ही आपको करना है। ठीक है, तो यहाँ पर सिंपल रख दीजिए, कितना है कि सत्ताईस दो सौ साठ बटे में आपका पचास। ठीक है, इस जीरो से ये आपका जीरो कट जाएगा, पाँच इसमें भाग कर दिए तो पाँच पच्चीस पच्चीस हो जाएगा। ठीक है, हमारा पच्चीस है, यहाँ पर सत्ताईस है, मतलब दो बचा, दो को इस दो के आगे रखेंगे बाईस हो जाएगा, तो पाँच चौका बीस हो जाएगा। ठीक है, फिर दो को छः के आगे रखेंगे तो छब्बीस हो जाएगा, तो पाँच पच्चीस पच्चीस दशमलव लगा लेंगे, यहाँ पर छब्बीस है, हमारा पच्चीस है, मतलब एक बचा, दशमलव लगा एक के आगे जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो पाँच दूना दस, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये रुपया निकला है।
ठीक, बस इतना ही आपको करना है। तो ये हमने आपको बता दिया सिंपल तरीका madhy निकालने का। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा दूसरा क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए इसमें दूसरा भी सेम वैसे ही है, बस इसमें क्या दिया है, हमें कह रहा है कि इस यफ का मान बताइए ये कितना होगा, ठीक है। इसका मान कैसे बताएंगे ये भी देखिए बिल्कुल आसान प्रश्न है। तो सबसे पहले प्रश्न में कह रहा है कि निम्नलिखित बंटन के बंटन एक मोहल्ले के बच्चे बच्चों के दैनिक जेब खर्च दर्शाता है, ठीक है। madhy जेब खर्च अठारह रुपया है। यहाँ पर एक चीज़ देखिए, जो madhy है अठारह रुपया है, ये चीज़ इसमें ऑलरेडी दे दिया है, ठीक है। madhy इसमें ऑलरेडी दे दिया है, क्यों? क्योंकि हमें यफ का मान बताना है, ठीक है, madhy नहीं बताना है। तो madhy यहाँ पर अठारह रुपया दे रही है, ठीक है। कह रहे हैं कि लुप्त बारंबारता यफ ज्ञात कीजिए, ठीक है, ये हमें ज्ञात करना है। देखिए कैसे, सिंपल सबसे पहले क्या करेंगे कि इसको नोट कर लेंगे, तो लिखेंगे दैनिक जेब भत्ता, ठीक है, ये वाला। तो यहाँ पर आपको हो जाएगा दैनिक जेब भत्ता, ठीक है, यहाँ पर नोट कर दे रहे हैं पच्चीस, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमने यहाँ पर नोट कर दिया, ये वाला लाइन हमने यहाँ पर इस तरीके से नोट कर दिया, ठीक है। अब सिंपल ये वाला लिख लेंगे, तो इसके लिए एक लाइन ड्रॉ कर देते ताकि अलग अलग हो जाए बच्चों की संख्या। इसको आप इंच फीट से करिएगा तो थोड़ा सा देखने में अच्छा लगेगा, बच्चों की संख्या, ठीक है। तो ये आपका इस वाले लाइन पर ही ये वाला, ठीक है, तेरह ग्यारह तेरह के नीचे ये है, मतलब ग्यारह तेरह के सामने हो जाएगा सात, फिर हो जाएगा इसके सामने छः, फिर इसके सामने हो जाएगा नौ, फिर इसके सामने हो जाएगा तेरह, फिर इसके सामने हो जाएगा यफ, फिर इसके सामने हो जाएगा ये पाँच, ठीक है। यहाँ पर देखिए तेईस से पच्चीस है, ठीक है, ये वाला स्पेस थोड़ा कम था और लास्ट में हो जाएगा चार, ये भी आपका हो जाएगा, ठीक है। अब सिंपल आपको लिखना है मध्य मान, ठीक है, जिसको हम यक्स से दर्शाते हैं। ये हमारा क्या है, बारंबारता है, ठीक है, ये हमारा मध्यमान हो गया। अब यहाँ पर लास्ट में एफ एक्स, ठीक, इसको भी आपको इंच फीट से पहले बना लेना है इस तरीके से, ठीक, देखने में अच्छा लगेगा। तो चलिए यहाँ पर फटाफट हल करते हैं। तो मध्यमान क्या है, इन दोनों को जोड़ करके दो से भाग कर देंगे, ठीक है। तो ये आपका दस दूना बीस चौबीस हो जाएगा, ठीक है, चौबीस का आधा हो जाएगा बारह, ठीक। अब देखिए एक काम करिएगा कि ग्यारह और तेरह में अंतर कितने का है, दो दो का अंतर है ना, ग्यारह में दो जोड़ेंगे तेरह हो जाएगा, तो बारह यहाँ पर आया, ठीक है। अगला आपको चौदह कर देना है, ठीक है, फिर अगला आपको सोलह कर देना है, दो दो जोड़ते जाना है, फिर अगला आपको अठारह कर देना है, फिर अगला आपको बीस कर देना है, फिर अगला आपको बाईस कर देना है, फिर अगला आपको चौबीस कर देना है, ठीक है। अब नीचे से भी एक लाइन खींच देना है, ये आपका हो गया, ठीक, कंप्लीट हो गया। अब एफ एक्स कर दीजिए, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, तो बारह सत्ते आपका चौरासी हो जाएगा, ठीक, फिर सोलह चौ सोलह नहीं, चौदह छः चौरासी हो जाएगा, ठीक है, सोलह नौ एक सौ चौवालीस। अब इसका कर लेते हैं अठारह, तो तेरह आठ एक सौ चार, तो यहाँ चार लिखेंगे, एक सौ चार, ठीक है, ऐसे होता है ना एक सौ चार, तो दस बच गया आपका। तो तेरह एक नाम तेरह और दस तेईस, फिर यहाँ पर बीस एफ, ठीक है, फिर यहाँ पर बाईस पच्चीस एक सौ दस होता है, फिर आपका चौबीस होगा, ये आपका छियानवे हो जाएगा, ठीक। तो अब इसके बाद से देखिए एक काम करते हैं, इसमें आपको क्या करना है, सेम वही वाला काम करना है, इसको आपको जोड़ लेना है, ठीक है, और इसको आपको जोड़ देना है, ठीक। जब इसको आप जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, सात छः तेरह, नौ आपका बाईस हो जाएगा, बाईस दस बत्तीस, पैंतीस होगा, पैंतालीस और चौवालीस प्लस में यफ, यहाँ हो जाएगा आपका चौवालीस प्लस में यफ, यफ तो इसमें जुड़ नहीं सकता इसलिए प्लस में कर देंगे। तो ये आपका क्लियर हो गया। इसको आइए कर लेते हैं। तो ये आपका तो चार चार आठ चार बारह चार सोलह, ठीक है, सोलह और छः आपका हो जाएगा बाईस का दो, ठीक है, दो हासिल बचा हुआ है। फिर इसके बाद से पहला हो गया सबका दूसरा नंबर, तो आठ आठ सोलह चार बीस तीन तेईस, ठीक है, यहाँ पर जीरो हुए हैं, चौबीस, फिर ये दो नंबर पे है चौबीस और नौ तीस तैंतीस दो पैंतीस का पाँच, हासिल बचा है तीन, ठीक। अब दो नंबर तक तो हो गया, तीन नंबर किस में है, तो देखिए तीन तीन अंक इसमें है, तो एक तीन अंक इसमें भी है, तो एक और दो तीन हो जाएगा। फिर ये वाला तीन अंक नहीं है, ठीक है, क्योंकि अंक तो दो ये है, तो एक तीन और एक चार हो जाएगा, ठीक है, चार और तीन सात, ये आपका हो जाएगा, ठीक है, प्लस में ये वाला बीस एफ, ठीक, बीस एफ, ये चीज़ हो जाएगा, ठीक, इतना हो गया। अब सिंपल वही वाला madhy इसमें भी हमें लिखेंगे। अच्छा madhy तो इसमें दे रखा है, ठीक है, तो फॉर्मूला क्या होता है कि madhy बराबर में पदों का योग बटे पदों की संख्या, ठीक। तो madhy हमारा ऑलरेडी दे रखा है अट्ठारह, तो हमने अट्ठारह लिख दिया। पदों का योग मतलब बड़ा वाला, ये वाला सात सौ बावन प्लस में बीस एफ बटे में आपका ये वाला चौवालीस प्लस में एफ, ये चीज़ हो गया। अब ये इधर क्या कह रहे हैं, नीचे है मतलब भाग कर रहा है, इसको इधर भेज देंगे, तो ये आपका हो जाएगा अट्ठारह और चौवालीस प्लस में एफ बराबर में सात सौ बावन प्लस में बीस एफ, ठीक। अब इसमें अठारह चौक बहत्तर का हो जाएगा दो, अठारह चौके बहत्तर और सात, ठीक है, दिक्कत नहीं हो रहा, अठारह चौके बहत्तर का दो हासिल बचा है आपका सात, फिर अठारह चौके बहत्तर और सात आपको हो जाएगा उन्यासी, ठीक। फिर अठारह से यफ में भी करेंगे तो प्लस लगाए तो प्लस लगा देंगे, हो जाएगा अट्ठारह यफ बराबर में सात सौ बावन प्लस में बीस एफ, ठीक। अब क्या करेंगे कि अट्ठारह को हम इधर भेज देंगे, इसको हम इधर बुला लेंगे, ठीक है। तो सात नौ दो माइनस ये प्लस में इधर आएगा माइनस में हो जाएगा सात सौ बावन बराबर में, अब इधर क्या है आपका बीस एफ है, इसको हम इधर करेंगे माइनस का हो जाएगा अट्ठारह एफ, ठीक। अब इसको हम घटा देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले दो से दो घटेगा आपका हो जाएगा जीरो, पाँच से नौ में से आपका पाँच घटेगा तो कितना हो जाएगा चार बचेगा, ठीक है। और सात से सात घटेगा तो जीरो, तो आगे जीरो का कोई मतलब नहीं है, बराबर लगाएंगे, ठीक है। यहाँ पर अब इसमें से बीस एफ में से अठारह एफ घट जाएगा तो आपका दो एफ हो जाएगा, दो एफ, दो को इधर बुला देंगे तो चालीस बटे में आपका दो बराबर में एफ, ठीक है। इसको काट देंगे तो बीस बराबर में एफ, सिंपल यही आपको ज्ञात करना था, ठीक। तो यही दो टाइप आपका आएगा madhy निकालने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो हम लोग समझेंगे कि madhy का अगर आ जाता है निकालने के लिए तो कैसे निकालेंगे, बहुलक कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में सारा चीज़ समझने वाले हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।